भारत में 4 करोड से भी जादा जानवर सड़कों पर रहते हैं पिसले कुछ सालों में 5 लाग से भी जादा जानवर क्रूल्टी या किसी और दुरगटना का शिकार हो है और इन में से अधिकतर वेटरिनरी सर्विस ना मिल पाने के कारण अपनी जान गवा देते हैं पीपल फाम में फिलहाल 50 से 60 जानवरों की देखभाल करने की शमता और जगा है लेकिन जिन गहल जानवरों को हम यहां नहीं ला सकते उनका हम मौके पर ही जाके इलाज करते हैं जिसे हमने नाम दिया है ट्रीट ओं स्ट्रीट जितने जानवेरों को हमने यहां क्लिनिक लाके बचाया है, उससे कई ज्यादा ट्रीट ओन स्ट्रीट के अंतरकत बचाया है लेकिन यहां भी कई मुश्किलों का सामना करना ही पड़ता है अपर मंदर, ताम नहीं आंचे जी, कोई खुटा तो नहीं देखा है यहां पर आपने, बोरे दंका तो नहीं आया है यहां तो कोई आपने यहां बहुत बार ऐसा होता है कि हमें कोई फोन करता है कि कुटा जख्मी है यह कहां जख्मी है तो उसको आके देख दो, पर जब हम कभी आते हैं यहां पर त तो वह फर्स्टेट ट्रीटमेंट सीख ले थोड़ी जब हम ना पहुंच पहाँ या तो हम आये वो ना मिल पाए तो वह उसका इलाज कर पाए ताकि उसको प्रैमरी ट्रीटमेंट तो कम से कम मिल सके आशी जो बुड़े जानवर ऊता हुत का रीकावर होना थोड़ा मुस्क्रिण तो होता है पर अगर हम जो जानवर वीक हैं या जो जानवर उसक नहीं पा रहे हैं अच्छे से उनको हम अपने क्लीनिक में लेकर आते हैं जिनके उनको भी infection बहुत जल्दी grasp हो जाता है कि उनकी community वैसे ही low होती है कई बार कुछ जानवरों की injury इतनी बड़ी नहीं होती और उन्हें सडक पे ही जाके treat किया जा सकता है लेकिन अगर उन्हें यहां लाया जाए तो वो ऐसे जानवरों की space ले लेते हैं जिनकी condition serious होती है और जो बिना देख रेके नहीं बच सकते हैं ऐसी हालत में अगर हम जानवरों के लिए कुछ करना चाहते हैं तो हम एक चीज़ सीख सकते हैं वो है first aid इससे आप अपने घर के आसपास किसी भी घायल जानवर की तुरंत मदद कर सकते हैं और तब तक के लिए राहत दे सकते हैं जब तक की कोई बैट ना है साथ ही आप अपने पडोसी और स्थाने लोगों के साथ एक conversation शुरू कर सकते हैं और उन्हें भी जानवरों के प्रती समवेधन शील बना सकते हैं देखे किसी की मदद करने के लिए किया हुआ कोई भी काम चाहे वो छोटा ही क्यों ना हो कभी व्याट नहीं जाता अगर आप भी इस बात से इतिफाक रखते हैं तो आप भी फर्स टेट सीखें और इस वीडियो को शेर जरूर कीजें